Gujarat Titans के खिलाफ एक शानदार पारी खेलकर उत्तर प्रदेश के अलीगढ़ के रहने वाले रिंकू सिंह ने IPL के 15 सालों के इतिहास में एक बेहद यादगार पारी खेलकर सभी क्रिकेट फैंस को अपना मुरीद बना लिया। 9 अप्रैल को Gujarat Titans versus Kolkata Knight Riders match में रिंकू ने पाँच गेंद में पाँच छक्के लगाकर कोलकाता नाइट राइडर्स को आईपीएल टी मुकाबले में यादगार जीत दिलाई। इसके बाद केकेआर के मालिक और बॉलीवुड के किंग खान के साथ साथ बहुत से दिग्गजों ने रिंकू सिंह को बधाई दी। आज रिंकू सिंह को सब जानते हैं, लेकिन उनके गरीबी से निकलकर आज बुलंदियाँ छूने तक के सफर को बहुत कम लोग जानते हैं। इसलिए आज हम आपको बताएँगे रिंकू सिंह के गरीबी से लेकर क्रिकेट के मैदान तक के सफर के बारे में। 12 अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तानवे में जन्मे रिंकू एक बेहद ही सामान्य परिवार से आते हैं। रिंकू सिंह पांच भाई बहनों में तीसरे नंबर पर आते हैं। उनके परिवार की आर्थिक स्थिति बेहद कमजोर थी। वहीं दूसरी ओर रिंकू को बचपन से ही क्रिकेट खेलने का शौक था, लेकिन पिता बिल्कुल नहीं चाहते थे कि रिंकू खेल में समय बर्बाद करे। लेकिन फिर एक समय ऐसा आया जब रिंकू को परिवार का सपोर्ट करने के लिए क्रिकेट छोड़कर नौकरी करनी पड़ी। हालांकि रिंकू ज्यादा पढ़े लिखे नहीं थे, जिसके कारण उन्हें कोचिंग सेंटर में झाड़ू-पोछा लगाने के लिए नौकरी मिली, लेकिन क्रिकेट के लिए उनका प्यार कभी कम नहीं हुआ, जिसकी वजह से रिंकू 2014 में उत्तर प्रदेश के अंडर 19 और से लिस्ट ए और टी ट्वेंटी क्रिकेट में डेब्यू करने का मौका मिला, जिसके बाद उन्होंने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा। महज दो साल बाद रिंकू ने पंजाब के खिलाफ मुकाबले में अपना फर्स्ट क्लास डेब्यू किया। रिंकू सिंह एक गरीब वर्ग से ताल्लुक रखते हैं। उनके पिता घरों में गैस सिलेंडर पहुंचाने का काम करते थे। परिवार की आर्थिक स्थिति कमजोर होने के चलते रिंकू के पिता उन्हें बैट तक नहीं दिला पाए थे। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक रिंकू के पिता ने खुद इस बात का खुलासा किया था कि रिंकू ने अपने करियर के लिए जो कुछ किया वो खुद अपने बलबूते पर किया। रविवार को रिंकू सिंह ने IPL की ऐसी शानदार पारी खेली कि वो आज भी सोशल मीडिया पर ट्रेंड कर रहे हैं। मेहनत कभी न कभी रंग जरूर लाती है और इसकी मिसाल पेश की रिंकू सिंह ने। एक वक्त खराब आर्थिक हालात की वजह से क्रिकेट छोड़ने वाले रिंकू सिंह की किस्मत इंडियन प्रीमियर लीग IPL में जमकर चमकी है और आज वो हर महीने लाखों रुपए की कमाई कर रहे हैं। रिंकू को सबसे पहले किंग्स इलेवन पंजाब ने साल 2017 में 10 लाख रुपए की नीलामी में खरीदा था, लेकिन उन्हें उस सीजन में एक भी मैच खेलने का मौका नहीं मिला था। वहीं साल 2018 के IPL सीजन में रिंकू को कोलकाता नाइट राइडर्स ने 80 लाख रुपए की कीमत में खरीदा था। खास बात यह है कि 2018 के बाद से ही रिंकू केकेआर के साथ जुड़े हैं। IPL सीजन 2019, 2020 और 2021 में भी केकेआर ने रिंकू को अपनी टीम में शामिल किया। गौरतलब है कि 2018 से 2021 तक रिंकू को केकेआर ने 80 लाख रुपए में ही खरीदा। वहीं 2022 में केकेआर ने उन्हें पहले से कम यानी 55 लाख रुपए में अपनी टीम में शामिल किया।
बात करें रिंकू के फ्यूचर की तो इस शानदार पारी के बाद बेशक रिंकू की कमाई बढ़ने ही वाली है। फ़िलहाल महीने का लाखों कमाने वाले रिंकू का बल्ला यूँ ही चलता रहा तो जल्द ही उनकी डिमांड विज्ञापन जगत में भी बढ़ने वाली है, जिससे उनकी कमाई भी बढ़ जाएगी। Rinku Singh ने जियो सिनेमा को दिए एक इंटरव्यू में ये खुलासा किया था कि उन्हें क्रिकेट पसंद था, वहीं उनकी माँ थोड़ा बहुत सपोर्ट करती थी, लेकिन पापा क्रिकेट को बिल्कुल सपोर्ट नहीं करते थे। जब पहली बार रिंकू कानपुर टूर्नामेंट खेलने गए तो उनकी माँ ने पड़ोस की एक आंटी से हज़ार रुपए उधार मांगकर भेजा था। Rinku Singh को पहली बार IPL में पंजाब की टीम में 2017 में 10 लाख रुपए की बेस्ट प्राइस में खरीदा गया था, जिसके बाद रिंकू ने उनका सारा कर्ज चुका दिया था। इसके बाद जब kkr ने उन्हें अस्सी लाख रुपए में खरीदा तो रिंकू ने कहा था कि उन्हें इसकी उम्मीद नहीं थी और वो बेहद खुश थे। इसी राशि से उन्होंने घर बनाया और अपने पापा को कार दिलवाई। रिंकू ने बताया कि उनके पापा का बहुत मन था कार लेने का और उनके घर में कार आने के बाद वह बहुत खुश हुए थे। रिंकू ने खुद ये माना कि IPL खेलने से उनकी ज़िंदगी बदल गई थी। यकीनन Rinku Singh की यादगार पारी के ज़रिए आज वो करोड़ों लोगों के लिए एक मिसाल बन गए हैं। खुद के बलबूते पर अपना करियर बनाकर परिवार की आर्थिक स्थिति को दुरुस्त करके आज Rinku Singh ने ये साबित कर दिया कि मेहनत आज नहीं तो कल ज़रूर रंग लाती है। तो अब आपका क्या कहना है Rinku Singh के इस जीवन को लेकर? कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर दें।